एकोमर्स एप्लिकेशन में जो जो प्रोड़क्ट आउट ओफ स्टोक हैं उनका एड्टू कार्ट वाला बटन भी इनेबल नहीं होना चाहिए इसको तब तक डिसेबल रहना चाहिए जब तक ये प्रोड़क्ट वापिस से स्टोक में अवलेबल ना हो जाए तो खेर बात है यहां पर इस बटन की और जो बात यहां पर सबसे इंपोर्टन है वो यह है कि हम कैसे इस बटन को डाइनेमिकली इनेबल और डिसेबल करें तो इसका सोल्यूशन है प्रोड़क्रटी बाइटे और आज इस वीडियो में हम बई सीखेंगे तो इस वीडियो का एक भी और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मेरा नाम है अरूक और आप देख रहे हैं UX Strength Welcome Back तो दोस्तो जैसा हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि Interpolation का Use हम Dynamic Data को Template में Bind करने के लिए करते हैं वैसे ही Property Binding का Use भी हम Dynamic Data को Template में Bind करने के लिए करते हैं बट इन दोनों में कुछ डिफ्रेंस है Interpolation का Use हम Dynamic Data को Display करने के लिए करते हैं जबकि Property Binding का Use हम किसी HTML Attribute में Dynamic Value को Bind करने के लिए करते हैं अब देखते हैं कुछ एग्जांपल जहां हम Use करते हैं Property Binding को तो दोस्तों मैंने Property Binding के लिए एक अलग Component बना लिया है Data Binding वाले Folder के अंदर यहां पर मैंने दो Component बना लिया है Interpolation और Property Binding और दोनों को Data Binding वाले HTML में इस टाइप से लगा लिया है तो मैं Interpolation वाले को Comment कर देता हूं ताकि हम सिरफ Property Binding पर ही Focus कर पाएं तो अब इसका सबसे पहले Example है कि हम यहां पर एक Image लेते हैं उसके लिए हम क्या लिखते हैं IMG और SRC SRC में हम Image का Path डालते हैं हम चेक करते हैं तो यह Image हमें ऐसे दिख रही है तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया कि Property Binding में हम जो हमारा Dynamic Data है उसको किसी Attribute में Bind करते हैं Interpolation में क्या करते थे हम सीधा Display कर देते थे दिखा देते थे यूँ करके इस टाइप से यहां पर Name या जो भी हमारी Property है तो यह Data Display होता था लेकिन Property Binding के अंदर कोई Attribute होता है जैसे यहां पर SRC है अब यह SRC Attribute है यह Display नहीं हो रहा मतलब यह Image Display हो रही है और Image का एक Part है मतलब Image का एक Attribute है SRC तो इसमें अगर हमें बाइंड करना हो तो हम Interpolation यूज नहीं करेंगे यहां पर हम यूज करेंगे Property Binding और यह हम कैसे करेंगे तो मैं काम करता हूँ यह जो अब हम इस MyImg को Copy करते है और यहां पर पेस्ट कर देते हैं और इसके साथ हमें जो इस SRC वाला जो Attribute है इसको Square Bracket में Wrap करना होगा तब ही यह Work करेगा अब हम Check करते हैं तो अब यह Work कर रहा है अब इसका दूसरा Example हम लेते हैं हम Input लेते हैं Input Type Text अब इसमें एक Value Attribute होता है उसमें मैं लिख देता हूँ UX String हम Check करते हैं तो यह हमें ऐसे शो हो रहा है अब हमें अगर इसको Dynamic करना हो तो हम क्या करेंगे हम इसकी TypeScript फाइल में एक Property बनाएंगे जिसका नाम मैं देता हूँ Dynamic Value यानि कि DYN Value Type String और यहां पर मैं लिख देता हूँ जोल अब इस DYN Value को हम उठाते हैं और यहां पर लगा देते हैं और इसको रैप कर देते हैं Square Bracket तो अब आपने देखा वो Dynamic Value हमें यहां पर शो हो रही और भी कई सारे Attribute हैं यहां पर आप देख रहे हैं Old इसको भी अगर मैं डाइनमिक कर रहा है तो मैं यही वैल्यू यहां पर लगा देता हूँ तो अब हम इसको inspect element करके देखते हैं तो अब आपने देखा हैं यहां पर Old में जोन आ रहा है और इसको कई सारे एक्जाम्पल है जैसे यहां पर यह आईडी है इसको भी हम डाइनमिक कर सकते हैं ऐसे ही यहां पर यह नेम है यह टाइप है प्लेस होल्डर तो दोस्तों आपने यहां पर इतने सारे एक्जाम्पल देखे तो आपको समझ आही गया होगा कि हम प्रोपर्टी बाइंडिंग को किसी एक्ट्रिव्यूट में डाइनमिक वैल्यू को बाइंड करने के लिए यूज़ करते हैं अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होगे कि प्रोपर्टी बाइंडिंग के इन सभी तरीकों में हम स्क्वेर ब्रैकिट की जगे कर्डी का के internation की Iceland के कि driving braces को यूज़ कर सकते हैं क्या तो हाँ हम कर सकते हैं तो पहले मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ तो हम इन दो में चेक करते हैं तो अपने देगा यहां पर यह अभी भी वर्क कर रहा है यहाँ पे यह जो src में image का पात है वो आ रहा है सही से आ रहा है और value में भी जोड आ रहा है वो भी विल्कुल ठीक आ रहा है तो हम यहाँ पे interpolation वाला तरीका भी यूज कर सकते हैं property binding की जगे और वो work भी करेगा पर वो best practice नहीं है इस case में हमें use करना चाहिए square bracket जो की suggested method है property binding के लिए और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि property binding में कुछ चीजे ऐसी भी है जहाँ interpolation वर्क नहीं करता हमें property binding के square bracket ही use करने पड़ते हैं इसमें interpolation वर्क नहीं करता आप कैसे भी इनको यूज करके देख लो interpolation इसमें वर्क करेगा ही नहीं तो यहाँ पर आपको property binding ही यूज करनी पड़ेगी square bracket की help से ही इनको आप अचीव कर पाऊगे और यह हम कहां यूज कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको intro में बताया था कि हमारे पास अगर कुछ product हैं और उन product में से कुछ product out of stock हैं तो उन out of stock वाले product का जो add to card बटन है वो enable नहीं होना चाहिए वो disable होना चाहिए ताकि कोई user out of stock वाले product को purchase ना कर पाए तो मैं आपको show करने के लिए इसका एक example रेड़ी कर लेता हूँ जल्दी से यहाँ पर मैंने एक product list लिए और इस product list वाले div में मैंने तीन item रखे हैं और इन item में image, title और एक button रखा है जो की है add to card और अगर आपको particularly इस product list का HTML और CSS चाहिए तो आपको comment करना है product list HTML तो हम आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ कि यह कैसा दिख रहा है अब यहाँ पर आप देखेंगे जो add to card button है तीनों के enable आ रहे हैं अब मान लीजेए इस में से यह वाला product है हमारे stock में नहीं है तो इस case में क्या होना चाहिए कि इस add to card button को होना चाहिए disable ताकि कोई user इसको purchase ही ना कर पाए अब इसको dynamically कैसे करेंगे हम देखते हैं code बे अब मैं क्या करता हूँ एक property बना लेता हूँ out of stock और इसका type होगा boolean और इसको हमें देता हूँ true या फिर out of stock की जगे मैं इसको लिख देता हूँ in stock की stock में है या नहीं है अब मैं इस in stock property को copy करता हूँ और यहाँ पे जो दूसरे वाला div है इसके जो button है इस पे मैं लगाता हूँ disabled attribute अब पहले मैं आपको ऐसे ही लगा के दिखाता हूँ कि क्या होगा तो आपने देखा यह बटन disabled है तो यह हमें ऐसे gray out दिख रहा है और इस पे हम कुछ कर भी नहीं पा रहे है और यह करसर भी इसका ऐसा दिख रहा है में और यह वाले जो button है यह disabled नहीं है तो इसलिए ऐसा नीला दिख रहा है इसमें मैंने क्या किया सिरफ यह cursor pointer एड किया और जो disabled वाले button है उनकी opacity 50% कर दिया नहीं कि 0.5 बैक्राउंड कलर ग्रे कर दिया और पर अभी तो यहां पे हमने statically किया है तो अब हम करते हैं इसको dynamic तो यहां पे जो disabled attribute है तो पहले हम इंटर पोलेशन से इसको achieve करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको यह पता चल सकी कि property binding क्यो important है तो इस type के जो भी attribute होते हैं जैसे disabled, checked, hidden वहां पे हमें property binding ही use करने पड़ती है तो यह आपको clear होगा तो अब हम यहां पे disabled में क्या करते हैं जो हमने property बनाई थी in stock मैं काम करता हूँ इसको false कर लेता हूँ कि मतलब stock में नहीं है यहां मैं लगाता हूँ in stock तो यह disabled ही आ रहा है अब मैं क्या करता हूँ in stock को false की जाए के true कर लेता ह तो आपने देखा अभी भी disabled लिया है वहीं फरक नहीं पड़ा इसको चाहे हम लगाएं ना लगाएं अब हम यहां पर यूज करते हैं property binding अब आपको आएगा कि property binding से इसको कैसे चीव करें तो हम इसको square bracket में लेंगे disabled को और curly braces से इनको हटा देंगे अब हम चेक करते हैं तो disabled तब हो कि जब यह इस टोक में ना हो तो अब आपने देखा अब यहां पर हमें इनेबल शो हो रहा है अब मैं क्या करता हूं इने स्टोक कर देता हूं false मतलब कि यह हमारे स्टोक में नहीं है तो अब यह disabled होगा तो इस तरह से यहां पर हम property binding के square bracket की help से ही इसको achieve कर सकते है और दूसरा रास्ता नहीं है तो इसलिए property binding important है कि interpolation में सारे attribute work नहीं करते उस type से मैं क्या करता हूं एक काम करता हूं एक property बना लता हूं products और इसको object बना लेता हूं यहां पर लिखते ता हूं item 1 false item 2 और item 3 लास्ट वाले को मैं true कर देता हूं अब हम क्या करते हैं यहां पर यह second वाला item है तो item 2 ऐसे ही मैं इसको copy करता हूं और यहां भी लगा देता हूं यहां पर item 1 कर लेता हूं और यहां भी लगा देता हूं यह third है तो यहां पर item 3 कर लेता हूं अब हम check करते हैं तो अब आपने देखा यहां पर यह dynamically यह get कर रहा है कि कौन सा product in stock है तो उसी को यहां पर add to card enable दिखा रहा है वैं क्या करता हूं इस product वाली property में यह last वाले में से true हटा देता हूं यहां लिग देता हूं false और उपर लिग देता हूं true यानि की पहले वाले को true कर देता हूं अब हम check कर तो पहले वाला अब in stock show हो रहा है ऐसे ही दूसरे को भी true कर देते हैं तो अब यह दो आइटम इस टोक में show हो रहे हैं तो यह बहुत अच्छा example है disabled attribute के use case को समझने का तो I hope आपको समझ में आ गया होगा अब ऐसे ही यह दो attribute और है hidden और checked अब मैं चाहता हूं कि जो watch वाला जो pure div है इसी को hidden करना चाहता हूं तो मैं यहां लिख हूँगा hidden तो य false है तो show हो रहा है मैं true कर देता हूं तो true कर दिया तो अब वो hide हो गया तो इस टाइप से यह तीन attribute है इनमें आपको property binding का use समझ में आता है और यह जो checked वाला attribute है इसको आप अपने से practice करके check कर सकते हैं और यह आप कहां use करेंगे जो input type checkbox होता है उसमें अब दोस्तो property binding में एक चीज और है जिसे attribute binding कहते हैं इसका syntax है हमें square bracket लगाना है और लिखना है ATTR उसके बाद हमें dot लगाना है और उसके बाद attribute name और यहाँ पे अपनी property तो यह इसका syntax है अब attribute binding वाला syntax हम कहां use करते हैं जहाँ पे जो attribute होता है वो एक standard HTML attribute ना हो यह आप कह स लगते हैं कुछ special जो attribute होते हैं वहाँ पर हमें attribute binding वाले syntax यूज करना पड़ता है जैसे कि आपने कई सारे accessibility attribute देखे होंगे जैसे कि area label, area hidden, area expanded, area control या पर आपने कुछ data attribute भी देखे होंगे जो हमारे custom attribute होते हैं जैसे data id, data name, data value या फिर आपने देखा होगा एक role attribute भी होता है तो यह सारे जो attribute होते हैं इन में normal जो property binding वाला syntax है वो work नहीं करता तो यहाँ पर हमें use करना पड़ता है attribute binding वाला syntax अब मैं area label लगाता हूँ my watch अब अगर यहाँ पर हमें dynamic data bind करना हो तो property binding का syntax क्या होता है हमें square bracket लगाने होते हैं और यहाँ पर अपनी property तो हम यह dynamic value वाली property क कोई उठाते हैं और यहाँ लगा देते हैं तो हमने लगा दिया तो अब यह work नहीं कर रहा अब आप देखेंगे यहाँ पर field to compiled आ गया नीचे यह हमारा project run होना बंद हो गया अब हमें क्या करना पड़ेगा इसके आगे ATTR और dot यह लगाना पड़ेगा तो आपने देखा अ जैसे data id है मैं अगर data id यहाँ पर लिख दूँ मैं पहले attribute को हटा देता हूं तो आपने देखा यहाँ एरर आ गया तो हमें ATTR dot लिखना ही पड़ेगा तो अब यहाँ पर आगे data id zone तो इसे कहते हैं attribute binding जिसमें हमें property binding के square bracket में एक prefix लगाना होता है ATTR dot अब दोस्तों यहाँ पर हम जो property binding करते हैं उसका एक syntax और है अब जैसे मैं यहाँ अगर लिखता हूं title तो आपने देखा वाच में title आगया zone अब एक syntax तो है कि हम square bracket use करते हैं और इसका एक दूसरा syntax भी है जो कि बहुत कम use होता है उसमें क्या करते हैं हम attribute से पहले लगा दे हैं bind और hyphen bind title जैसे यहाँ पर placeholder है तो हम square bracket हटा देंगे और यहाँ पर लिखतेंगे bind-placeholder और इसी type से bind alt तो यह भी same वैसा ही work करेगा आपने देखा यहाँ पर bind title लगाया था लेकिन bind हटा दिया और title में यह dynamic property आ रही है ऐसे ही placeholder में alt में तो दोस्तों आज हमने देखे property binding को यूज करने के सारे तरीके सबसे पहला तरीका क्या था हम square bracket यूज करते हैं और जिसको अच्छे से समझने के लिए हमने disabled वाला use case भी देखा और इसके बाद हमने देखा attribute binding और last पर हमने देखा bind-attribute वाला तरीक तो I hope आपको property binding को यूज करने के सारे तरीके समझ में आ अगर आपको कोई doubt रहता है तो आप लीचे comment करके मुझसे पूछ सकते हैं दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को like करें और शेयर करें और आप UX trend को Facebook, Twitter और Instagram पे भी follow कर सकते हैं दोस्तों अगर आप new है मेरे चैनल पे तो please मेरे चैनल क अपडेट आपको मिल सकें